और अब बात होगी जालौर संसदीय सीट की। दरअसल जालौर सांसद देवजी पटेल को जालौर संसदीय सीट से बीजेपी ने तीसरी बार प्रत्याशी बनाया। वहीं पटेल पर फिर भरोसा जताते, जताने को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह है। वहीं देवजी पटेल भी चुनावी तैयारियों में उतर गए हैं और प्रचार अभियान का आगाज कर दिया है। पटेल ने शिकारपुरा आशापुरा मंदिर में दर्शन कर संतों का आशीर्वाद लिया। सांसद देवजी पटेल से ने लोगों से काफी बातचीत की है और इस दौरान सांसद देवजी पटेल से खास बातचीत की हमारे संवाददाता लूड़ा राम दर्जी ने।
जालोर संसदीय सीट से भाजपा ने तीसरी बार सांसद देवजी पटेल पर भरोसा जताया है। लगातार दो बार संसदीय सीट से सांसद देवजी पटेल भारी मतों से जीत चुके हैं। मेरे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं सांसद साहब। किस जिस तरीके से भाजपा ने तीसरी बार आप पर भरोसा जताया, क्या कहना चाहेंगे?
मैं धन्यवाद दूंगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह साहब, प्रदेश नेतृत्व और हमारी मुख्यमंत्री महोदया को, और जालोर सिरोही के सभी जिले के पदाधिकारी, जालोर सिरोही मंडल के सभी पदाधिकारी और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और जालोर सिरोही की जनता को, जिन्होंने इतना भरपूर प्यार दिया और नेतृत्व में जो मुझे तीसरी बार सांसद का चुनाव लड़ने के लिए यहाँ भेजा, उसके लिए उन सबको धन्यवाद है। मोदी जी के नेतृत्व में हम वापस यहाँ से ये सीट भाजपा को जिताएंगे और भारतीय जनता पार्टी का सांसद यहाँ से जाके देश पे नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनेगी और वापस एक नए भारत का जो निर्माण का हमने संकल्प लिया है उस पर हम फर्क खरा उतरेंगे।
बीते पंद्रह सालों से भाजपा की यहाँ स्थिति अच्छी है और दस सालों से यहाँ लगातार आप जीत रहे हैं, इस बार क्या चुनौती मानते हैं?
इस बार भी जो चुनौती हम जो मान रहे हैं वो चुनौती हकीकत में हमारे सामने है ही नहीं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जो कार्य किए उन कार्यों के आगे ऐसी कोई चुनौती होती नहीं है और पूरा देश आज नरेंद्र मोदी को चाह रहा है और नरेंद्र मोदी ने जो भारत का निर्माण करके दिया है वो सबके सामने है और उसी के कारण हम पूरे देश में विजय करेंगे।
आप लगातार क्षेत्र के दौरा शुरू कर दिया गया है, लगातार पाँच सालों से दौरा भी करते आ रहे हैं, इस बार चुनावों में क्या मुद्दे रहेंगे?
मैं किसान का बेटा हूं, मैं हमेशा धरातल पे रहा हूं। दौरे शुरू नहीं किए हमने, दौरे कभी बंद किए ही नहीं थे। मैं शुरू से ही गांव में सबके बीच में रहना पसंद करता हूं। जो जनता ने मुझे दायित्व दिया था, जो जनसेवक बना के मुझे यहाँ पे काम दिया, उस काम को पूरा करने के लिए गांवों के दौरे करने ज़रूरी थे। और यहाँ का विकास 21वीं सदी जो चल रही है, उस 21वीं सदी में कई कार्य ऐसे होते हैं जिन कार्यों में हमें आगे बढ़ना होता है। जैसे यहाँ रोजगार को लेके हम इंडस्ट्रीज़ को बारे में बात कर सकते हैं। यहाँ पे विभिन्न प्रकार के और भी कई कार्य हैं जिन कार्यों को हम पूरा करवाने की कोशिश करेंगे।
क्या आप मानते हैं मोदी एक बार फिर सरकार बना पाएंगे?
हंड्रेड परसेंट इसमें कोई शक ही नहीं है और इसमें अगर कोई शक कर रहा है तो शायद वो उसको अपना दिमाग चेक करवाना चाहिए।
ये हैं सांसद देवजी पटेल, जो तीसरी बार भाजपा के उम्मीदवार है जालोर संसदीय सीट से, जिन्होंने कहा कि देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर प्रधानमंत्री बनेंगे और जालोर संसदीय सीट भाजपा जीत हासिल करेगी। कैमरा मैन दलपत के साथ लूणाराम, first india.